दोस्तों हाइबरनेशन के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे आम बोलचाल की भाषा में इसे शीत निद्रा भी कहा जाता है सर्दियों में खाने की कमी को देखते हुए और ठंड से अपनी जान बचाने के लिए अक्सर कुछ जानवर हाइबरनेशन में चले जाते हैं इस दोरान ये जानवर ना तो कुछ खाते हैं और ना ही कहीं इधर उधर जाते हैं ये बस चुब चाप एक जगा पर पड़े रहते हैं मानो ये किसी गहरी नीद में हो और हैरानी की बात तो ये है कि इस से कोई इन्हें नुकसान भी नहीं होता है इस समय इनका मेटाबोलिजम बहुत ही जादा स्लो हो जाता है इनकी हार्टबीट भी बहुत जादा कम हो जाती है यहां तक कि इनका वजन भी बहुत जादा गिर जाता है इन्हें देखकर ऐसा लगता है मानो ये मर चुके हैं लेकिन ये जिन्दा होते हैं और तीन से चार महीने बाद जब सर्दियां खत्म होती हैं तो ये वापस से एक्टिव हो जाते हैं अब सवाल ये है कि कौन से हैं वो जानवर जो हाइबरनेशन की प्रकरिया से गुजरते हैं दोस्तों अगर आप भी सवाल का जबाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहे हैं चिप मांक्स दोस्तों अगर इन्हें देखकर आपको ऐसा लग रहा है कि ये स्कौरल के बच्चे हैं तो ये कीनन आप गलत हैं चिप मांक्स असल में स्कौरल फैमिली के सबसे छोटे जीव हैं ये तीन इंच की पूँच के साथ लंबाई में लगबग 6 इंच के होते हैं पीले और भूरे रंगें पाई जाने वाले चिप मांक्स के फर ग्रे कलर के होते हैं इनके साथ ही इनके गर्दन के नीचे काली और सफेद रंग की धारियां पाई जाती हैं ये सोभाव से बहुत ही हस्मुक और चंचल जानवर होते हैं उन्हें बिल खोदना और नट्स खाना बहुत पसंद है समर और स्प्रिंग के दौरान आप इन्हें जमीन पर या पेड़ पर नट्स खाते हुए और अपनी मस्ती में खेलते हुए देख पाएंगे लेकिन सर्दियों के समय ये जानवर हाइबरनेशन में चले जाते हैं और केवल खाना खाने के लिए ही जाकते हैं जिसे इन्होंने पहले से ही स्टोर किया होता है चेपमांक्स हाइबरनेशन के लिए जमीन में तीन फिट तक गहरा ख़दा खोते हैं और उसी गड़े में ये अपने खाने को भी स्टूर करते हैं गर्मियों के अंत में ये अपने लिए नड सिखटा करना शुरू कर देते हैं और जैसे ही सरदियां स्टार्ट होती हैं ये हाईबर नेशन में चले जाते हैं बियर्स दोस्तों Biers यानि की भालू दिखने में जितने क्यूट लगते हैं वो उतनी ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं अन्ये शिकारी जानवरों की तरह मौका मिलने पर ये भी इनसानों का शिकार करने से नहीं चूकते हैं भूख लगने पर ये बहुत ही जदा आक्रमक हो जाते हैं। आपको दुनिया भर में भालू की कई प्रजातियां देखने को मिल जाएंगी। जिन में से जदातर भालू काले और घूरे रंग में पाए जाते हैं।ज वहीं इनकी कुछ प्रजातियां ग्रे कलर की भी होती उनके सपाट पैर उन्हें पेड़ों पर चड़ने में मदद करते हैं वे गर्मियों के दौरान घूमते हैं और सर्दियों के दौरान हाइबरनेट करते हैं भालू मांद यानि डैन में हाइबरनेट करते हैं इनकी डैन अकसर पेड़ के नीचे पतियों और जाडियों के बीच होगी कि इन में से जाधा तर तो स्प्रिंग का मौसम आने पर भी नहीं जागते हैं लेकिन जो प्रेगनेंट फीमेल बीर्ट्स होती हैं वो अपने बच्चों को जनम देने के लिए जनवरी या फरवरी के दौरान जाग जाती है दोस्तों चमगाधर दुनिया भर में पाया जाने वाला ये जिव दिखने में बेदी बदसूरत होता है इनका मुद दिखने में चुहे के समान लगता है ये काले रंग क्यों होते हैं ये एक मातरे ऐसा मेमल है जिसे प्रकृती ने उड़ने के लिए बनाया है इनका साइज बहुत चोटा होता है ये महज 1.5 इंश तक में सभी शमगादव Elektron नहीं करते हैं कुछ जीविद रहने के लिए गरम शेत्रों में कर जाते हैं और जो माइग्रेट नहीं करते वह पेड़ों की दरारों खलिहानों और इमार्तों में करते को पाई जाते हैं हाइबरनेशन के लिए कच्छों को peaceful atmosphere प्रसंद होता है इसलिए ये गड़ा खोद कर खुद को मिटी के अंदर गहराई में दबा देते हैं इस दोरान ये अपने खोल के अंदर चले जाते हैं क्योंकि वो खुद को वहाँ पर सबसे अधिक सुरक्षित महसूस करते हैं लेकिन स समय जिन्दा होते हैं इनके हाइबरनेशन की अवधी दो से पांच महीने की होती है और सबसे जादा हैरानी की बात तो यह है कि यह ना सिर्फ सर्दियों में बलकि कई बार गर्मियों में भी गड़ा खोद कर उसके अंदर चले जाते हैं क्योंकि कच्छवा एक ऐसा जीव ह जीसे ना बहुत अधिक सर्दी बरतार्स होती है और ना ही बहूत अधिक गर्मी LIVE इसलिए खुद को ठंडा रखने के लिए वह गर्मियों में भी खुद को मिट्टी के अंदर दबा लेते हैं हजिसवाल है क्योंकि मिट्टी के अंदर ऑक्सिजन लेवल ना के बराबर होता तो दोस्तों दरसल इस दौरान कच्वे अपने body fat, अपने skin और अन्य chemicals की मदद से एक खास तरह का enzyme बनाते हैं जिस वज़त से इन्हें oxygen की जरुद नहीं परती वहीं इनमें कुछ कच्वे अपने skin की मदद से ही सांस लेना शुरू कर देते हैं गाटर snakes दोस्तों दुनिया भर में सापों की ढड़ाई हजार से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं जिनमेंसे 500 के करीब जहरी लिए होती हैं लेकिन उन 500 प्रजातियों में से कई प्रजातियां ऐसी होती है जिनका जहर इतना खतरनाक होता है कि उनके थोड़े से जहर से ही इनसान कुछी मिंटों में मर जाता है पर गाटर स्नेक के साथ ऐसा नहीं है ये इतने खतरनाक नहीं होते हैं हाना कि इन में से कुछ में हलका जह होता है लेकिन यह जहर इतना खतरनाक नहीं होता कई लोग इन सापों को अपने घरों में पालतू जानवर की तरह भी पालते हैं गाटर स्नेक लगभग 30 इंच तक लंबे होते हैं और यह पांच फिट तक ग्रो कर सकते हैं वैसे तो यह कई रंगों पाए जाते हैं लेकिन उन अन्य सापों के साथ हाइबरनेट करना जादा पसंद करते हैं सेलमेंडर दोस्तों सेलमेंडर एक तरह का एंफीबियन जीव है यह मेंड़क से काफी हद तक मिलता जूलता है यह जादा तर नौधन हेमेस्फियर में जीलों और तालावों के आजपस नमशेत्रों पाए जा यह जहरीले भी होते हैं यह कीडे मॉकोडों को खा कर जीवित रहते हैं सांस लेने के लिए सेलमेंडर अपने लंग्स गेल्स और स्किन का इस्तिमाल करते हैं सर्दियों में यह भी हाइबरनेट करते हैं अधिकांशता व्यर्सक सेलमेंडर दिन में चिपते हैं और रात में भोजन करते हैं कुछ प्रजरन के मौसम तक जमीन के अंदर अपने बिल में छीपे रहते हैं और ये तभी उभर कर बाहर आते हैं जब नम्मी और तापमान का लेवल उनके लिए बिलकुल परफेक्ट हो वेल आपको बता दें कि कुछ सेलेमेंडर जैसे की मड़ पपी हाइब इपरनेट नहीं करते हैं ये सर्दियों में भी पूरी तरह एक्टिव रहते हैं अलासकन वुड फ्रॉग दोस्तों मेंड़क हमारी दुनिया में पाए जाने वाले ऐसे जीव हैं जो आगामी मौसम को सबसे पहले भाप लेते हैं जल और थल में समान रूप से पाए जाने वाला ये जीव दिखने में जितना अजीव लगता है वस्तविक्ता में ये उससे भी कहीं जादा इंटरस्टिंग होते हैं और बात जब अलासकन वुड फ्रॉग की हो तो ये आपको और भी जादा है अलासका में जब टेंपरेचर माइनस 20 डिगरी सेलसियस गिर जाता है तब इस मेंड़क का शरीर लगबग फ्रीज हो जाता है यानि हाइबरनेशन में सो जाता है उस वक्त ये लगबग 80 परतिशत तक बरफ में जम जाते हैं और आपको जानकार हैरानी होगी कि इस दौरान इनका सांस लेना भी बंद हो जाता है उसके दिल की धड़कन भी लगता है मतलब ये कि ये फिर से जिन्दा होकर अपने काम पर लग जाते हैं वैसे इनकी इसी खूबी को देखकर लोग इन्हें फ्रोजन फ्रॉग भी कहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हमारे द्वारा बताये गए इन सभी जानवरों में कौन से जा करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को आन करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप मिस ना करें मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार